नमस्कार साथियों, मैं AMIT KUMAR KHATRI आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि reet Level-2 का SST का result आ चुका है और इस SST की कट ऑफ को देखकर अदर सब्जेक्ट्स के जो भी स्टूडेंट्स हैं उन सब की भी धड़कनें तेज हुई हुई है कि आखिर हमारा क्या होगा। तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें, हम एक कंप्लीट डिस्कशन करते हैं और देखते हैं कि आखिर किस सब्जेक्ट में क्या कट ऑफ जा सकती है और उस पर क्या प्रभाव रहेगा। हम अदर सब्जेक्ट के प्रभाव पर चर्चा करेंगे और SST सब्जेक्ट की जो कट ऑफ है इतनी हाई क्यों गई उसके रीज़न की भी हम जो है चर्चा करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। इसी के साथ साथ आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, क्योंकि इस चैनल पर अब आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट अवेलेबल होने वाला है। आप ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब हम देखते हैं कि आखिर ये SST की कट ऑफ ने इतना बवाल क्यों मचाया हुआ है। आखिर इस result को देख करके जो भी अभ्यर्थी हैं उनके मन हिल गए हैं। अब देखिए, ज़्यादा हिलने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि इसके बहुत सारे रीजंस हैं। हालांकि अगर हम कंपेयर करें reet Level-1 और reet Level-2, कहीं कंपेयर ही नहीं है, कोई सीटों का भी कंपेयर नहीं है। वहीं इसी प्रकार अपन कह सकते हैं SST का हिन्दी के साथ कंपेयर नहीं है, SST का साइंस के साथ कंपेयर नहीं है, SST का अंग्रेजी के साथ कोई कंपेयर नहीं है। फिर भी हम एक एनालिसिस करने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये SST की कट ऑफ इतनी ज़्यादा क्यों गई। देखिए, सबसे पहले अगर हम सामान्य शिक्षा की बात करते हैं, इसमें जो अदर जो कैटेगरीज हैं उनकी हम यहाँ पर डिस्कशन नहीं करेंगे, सिर्फ जो सामान्य शिक्षा के पद हैं और सामान्य शिक्षा में भी हम नॉन टीएसपी पर ज़्यादा डिस्कशन करेंगे, क्योंकि देखिए टीएसपी का थोड़ा सा अलग रेशियो हो जाता है और वहाँ पर कट ऑफ का अलग देखिए हिसाब बनता है। तो हम अगर देखें SST के कुल पद जो अगर अपन देखें 4712 कुल पद थे, उनमें से नॉन टीएसपी के 3593 पद थे। सबसे पहला फैक्टर अगर अपन देखें ये पद हैं कि ये जो पद हैं ये काफी कम हो गए। और अगर हम यहां पर अभ्यर्थी देखें तो अभ्यर्थी भी देखिए लगभग 2.5 लाख के आसपास अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए हैं। क्यों? क्योंकि देखिए ग्रेजुएशन में जिसके भी मान लो कोई भी सब्जेक्ट है, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और जिसके साथ हिन्दी, तो हिन्दी वाले अभ्यर्थी ने भी SST का फॉर्म भरा है, अंग्रेजी वाले अभ्यर्थी ने भी SST का फॉर्म भरा है, क्योंकि कोई भी, अ, जो क्राइटेरिया है दो सब्जेक्ट का वो इनमें से होने पर वो जो है SST का फॉर्म फिलअप कर सकता है। इस कारण से यहाँ पर रेशियो काफी हाई हो गया और अपन कह सकते हैं कि बावन तिरपन जो कैंडिडेट का एक सीट पर रेशियो हो गया।
अब देखिए, जब इतने ज़्यादा कैंडिडेट होंगे और पद अपन कहें नॉन टीएसपी के मात्र तीन हज़ार पाँच सौ तिरानवे पद, अगर अपन टीएसपी की भी बात करें तो यहाँ पे छह सौ अट्ठावन पद है। इस प्रकार से सामान्य शिक्षा के कुल चार हज़ार दो सौ इक्यावन पद बनते हैं। इन चार हज़ार सात सौ बारह में से चार हज़ार दो सौ इक्यावन जो हैं वो अपने सामान्य शिक्षा के, बाकी जो अलग कैटेगरीज के जो पद थे उनमें डिवाइड हो गए। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार पाँच सौ तिरानवे पद बचते हैं, जिनके लिए कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा हो गए। और कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा होने के साथ साथ अगर हम दूसरे रीजन की बात करें, देखिए सब्जेक्ट है SST, सामान्य अध्ययन। अब सामान्य अध्ययन में आप क्या पढ़ते हो? हिस्ट्री पढ़ते हो, ज्योग्राफी पढ़ते हो, इकोनॉमिक्स पढ़ते हो, यानी मानविकी के जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनको आप पढ़ते हो, और वह वही का वही आगे इसमें सिलेबस मेन सब्जेक्ट में भी होता है। तो वहां पर जो है विषय पर बहुत ज़्यादा पकड़ होने के कारण भी जो है यहाँ पर ये मेरिट हाई गई है। अगर अपन देखें साइंस का स्टूडेंट, उसका जीके अपेक्षाकृत अगर अपन SST का जो स्टूडेंट है उससे थोड़ा वीक रहेगा। तो ये एक हम कोई भी कंपैरिजन यहाँ पर नहीं कर सकते। वहीं अगर अपन देखेंगे कि उर्दू का और हिंदी का, देखिए वहां पर कैंडिडेट का ही कोई रेशियो ही नहीं होता, पद भी कम है तो वहां पर देखिए रेशियो भी सबसे कम निकलता है उर्दू सब्जेक्ट में। और अगर अपन पंजाबी की बात करें, सिंधी की बात करें, सिंधी में तो अगर अपन देखें मात्र नौ ही पद हैं। तो इस प्रकार से देखिए फिर उसके अकॉर्डिंग देखिए सिंधी के स्टूडेंट भी बहुत कम मिलेंगे। इस तरीके से हम एक सब्जेक्ट के जो, जो भी मार्क्स हैं उनका कंपैरिजन हम दूसरे सब्जेक्ट के साथ नहीं कर सकते हैं। ये यहाँ पर एक फैक्टर काम करता है। तो आप वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें ताकि हम पूरे एनालिसिस को यहाँ पर समझ सकें। अब देखिए हम यहाँ पर देखते हैं कि लेवल वन की बात करते हैं हम। लेवल वन में जैसा मैंने कहा था, वीडियो में बताया था कि भाई जो मार्क्स हैं मिनिमम से मिनिमम छह मार्क्स बढ़ेंगे और अधिकतम ये दस ग्यारह भी हो सकते हैं, लेकिन दस मार्क्स पर हमने पूरी जो एक मेरिट बनाई थी उस पर मैं अभी यहां पर डिस्कशन नहीं करूंगा। आई बटन में लिंक है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि आखिर SST में ये कट ऑफ कितनी जाएगी। SST में देखिए सबसे पहले कि अभ्यर्थियों की संख्या कम हो गई है, क्योंकि दुगुने जो अभ्यर्थी होते हैं उनकी संख्या भी कम हो गई है, और पेपर का लेवल भी देखिए हाई, काफी ज्यादा अपन कह सकते हैं मॉडरेट लेवल था, बहुत हाई तो नहीं कह सकते क्योंकि बहुत हाई की जो कठिन सब्जेक्ट की बात करें तो साइंस मैथ का पेपर सबसे हार्ड था।
तो SST को हम एक मॉडरेट लेवल का पेपर कह सकते हैं, जो कि एकदम बहुत ज्यादा टफ से थोड़ा सा कम। तो अपन कह सकते हैं कि ये 206.8590 जो कट ऑफ गई है, अब कितनी जाएगी? सबसे बड़ा संशय यहीं पर आकर के टिकता है कि हर अभ्यर्थी जो इस रेंज में आ चुका है, जिसका प्रोविजनल लिस्ट में रोल नंबर आ गया है, वह संदेह में है कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। जो बॉर्डर पर है वो भी डरा हुआ है। सबसे पहले तो देखिए, अब सभी चिंताओं से मुक्त हो जाइए, जो होना था वो हो चुका। अब अगर अपन बात करें कि जो 300 अंक का पेपर था वो तो देखिए 300 अंक का ही रहेगा, और उन 300 अंक में से जितने भी आपके मार्क्स बन रहे हैं वो भी अब बदलने वाले नहीं हैं, चाहे आप परेशान होइए चाहे आप खुश होइए। ठीक है, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि आप एकदम से खुश हो जाएंगे, लेकिन फिर भी आप अपने आप को प्रसन्न रखने का प्रयास कीजिए और आगे के गोल को सेट कीजिए। और आगे का गोल सेट करोगे तो देखिए धीरे-धीरे हर दर्द हर पीड़ा जो समय के साथ है वो कम हो जाएगी। और एक असफलता से जो है कभी भी, अ, अपन कह सकते हैं भविष्य तय नहीं होता है। क्या मात्र एक नौकरी से सब कुछ तय हो सकता है? नहीं, ऐसा भी नहीं है। ठीक है, एक जरूरत है, हमारी जरूरत है, हमारा मान सम्मान उससे बढ़ता है। अब आप इस चीज से थोड़ा बाहर आइए, अपन फिर किसी वीडियो में उस पर जरूर चर्चा करेंगे। तो अब अपन यहां पर देखते हैं कि कट ऑफ क्या जाएगी। जहां पर लेवल 1 में मिनिमम हमने 6 मार्क्स तय किए थे, वहां यहां पर इतने नहीं जाएंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा अभ्यर्थी इसी रेंज पर है। और जनरल कैटेगरी में हर अभ्यर्थी जो इस रेंज में है, वो चाहे किसी भी कैटेगरी का हो, वो इस जनरल सीट पर अपना जो है, अ, अपनी सीट को पक्का कर सकता है। तो अपन देखते हैं, एक रेंज बनाते हैं। अगर अपन इसको 207 मार्क्स मान लें तो देखिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पॉइंटों में है 206.8590, अगर अपन इसको 207 नंबर मान लेते हैं क्या फर्क पड़ेगा। वहीं इसको 201.7750 जो फीमेल की कट ऑफ गई है, 202 भी मान ले तो क्या फर्क पड़ना है। पॉइंट अब जस्ट इस पॉइंट पर है, देखिए कड़वा सत्य है, इससे तो निश्चित रूप से अप जाएगी। तो इस बॉर्डर पर जो एकदम है, देखिए वो थोड़ा सा निराशा ही हाथ लगेगी, लेकिन अब उन्हें बाहर भी आना होगा और अपने गोल को तय करना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो जरूर करवाइए, क्योंकि तकदीर का सितारा कब बुलंदी पर आपको ले जाए कोई नहीं जानता है। वहीं अगर अपन देखें ईडब्ल्यूएस में ये एक सौ नवासी पॉइंट नौ दो नौ आठ है, तो हम इसको राउंड अप करते हैं सबसे पहले 190 अंक।
अब देखिए ओबीसी कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी में हम इसको 201.5 राउंड अप कर देते हैं, ठीक है। वहीं इसको देखिए एक सौ अट्ठानवे फीमेल की जो रेंज है एक सौ अट्ठानवे अंक मान लेते हैं कि चलो ठीक है। वहीं एमबीसी में देखिए ये एक सौ इक्यानवे, वहीं इसको भी हम एक सौ अस्सी, एक सौ इक्यासी ही मान लेते हैं, फीमेल के पॉइंट वाले मैटर को हटा देते हैं। फिर एससी कैटेगरी में देखें तो यहाँ पर देखिए अपन एक सौ बयासी अंक मान लेते हैं राउंड अप, और इसको हम एक सौ चौहत्तर मान लेते हैं, और यहाँ पर हम एसटी कैटेगरी में राउंड अप करके एक सौ इकहत्तर लिख लेते हैं। अब हम इस अंकों के आधार पर देखते हैं कि ये जो कट ऑफ है वो कितनी बढ़ेगी। देखिए अगर हम देखें, अगर एक आधी कैटेगरी को छोड़ दें तो मिनिमम से मिनिमम तीन मार्क्स का वेरिएशन आ जाएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा कैंडिडेट इस दो सौ सात की रेंज पर मिलेंगे, दो सौ आठ नंबर पर उससे कम मिलेंगे। हालांकि जो पेपर का लेवल है, हम टॉप की जो क्वालिटी है, टॉप रेंज की बात करें तो हम उस पर नहीं जाएंगे, हम सिर्फ सिलेक्शन पॉइंट की बात करेंगे। तो दो सौ सात अंक में अगर हम प्लस करते हैं मिनिमम तीन अंक, और अधिकतम से अधिकतम देखिए जो एल वन की मिनिमम रेंज हमने ली थी छह अंक, अब देखिए इतना डिफरेंस तो नहीं रह, रहना चाहिए, पांच अंक हम इसको मान लेते हैं। देखिए तीन अंक तो रहेगा ही रहेगा और पांच अंक तक भी जा सकती है। तो हम देखें दो सौ दस जिसके मार्क्स बन रहे हैं वो अपने आप को एकदम सेफ जोन में माने, और दो सौ सात से लेकर के हम कह सकते हैं दो सौ बारह। जनरल की जो जनरल सीट है उस पर SST की जो फाइनल कट ऑफ है दो सौ दस से दो सौ बारह अंकों पर रह सकती है। अब देखिए है तो अनुमान ही, क्योंकि आप लोग भी देखिए अभी इसी तरह का वीडियो पसंद कर रहे हैं। अगर मैं स्टडी कंटेंट डाल दूं तो शायद आपका मन भी अभी उस वीडियो को देखने का नहीं करेगा। तो टीचर भी एक अपना एक कयास लगाता है, टीचर भी सोचता है कि मेरी कनेक्टिविटी जैसा मेरा स्टूडेंट चाह रहा है मैं वैसा ही उन्हें थोड़ा सा परोसने का प्रयास करूं। बाकी देखिए ये जो एक खेल है कि आखिर आगे क्या जाएगी, फ्यूचर में क्या जाएगी कट ऑफ, ये बड़ा खतरनाक खेल है हमारे लिए भी और आपके लिए भी, क्योंकि इसमें बहुत सारे छात्र निराशा के शिकार हो जाते हैं और बहुत सारे जो छात्र हैं वो खुशी मार खुशी से पागल हो जाते हैं कि हाँ अब हो सकता है बाद में कोई पॉइंटों में रह जाए तो फिर क्या होगा, और पॉइंटों से सिलेक्शन हो जाए तो उस वो बेचारा तो बिना ही मतलब वो स्टूडेंट तो रह गया। इसलिए थोड़ा समझने का प्रयास करें और इसे एक अनुमानित लें और एक बस देखिए ठीक है, हाँ मन को संतुष्टि मिल गई कि ठीक है हम एक देख लेते हैं भाई क्या रेंज जा रही है, क्या चल रहा है, हमारा हो सकता है या नहीं हो सकता है। एक गेम की तरह लें, बहुत ज़्यादा सीरियस ना हो, क्योंकि देखिए हम भी आपके लिए सबसे पहले लिख देते हैं, देखो भाइयों अनुमानित ही है, हम हमारे आसपास के जो टीचर्स हैं, सीनियर्स हैं, हम भी तो उनसे ही कंसल्ट करेंगे, हम भी तो आप लोगों से ही कंसल्ट करेंगे कि बताओ यार पेपर कैसा था। अब जैसे मैं SST का पेपर देने थोड़ी ना गया हूं, तो मुझे अब पेपर देखा है, पेपर का लेवल देखा है, साइंस मैथ का भी पेपर है तो हमने देखा है, हमने इंग्लिश का भी पेपर देखा है, उर्दू हमें आती नहीं लेकिन फिर भी उर्दू के जो भी स्टूडेंट हैं हम उनसे मिले हैं, निश्चित रूप से हमने उसका भी एक आकलन लिया है। अब पंजाबी का पेपर मुझे आता तो है नहीं पंजाबी लैंग्वेज, लेकिन फिर भी हमने उस पर हर क्वेश्चन पर चर्चा की है। तो इस तरीके से ये हमने पहले ही देखिए एक रास्ता निकाला है, ये हम एक गैस लगा रहे हैं, आप लोगों के लिए ही लगा रहे हैं और आप लोग भी हमसे लगवा रहे हैं। हमारी भी अगर इच्छा नहीं हो ना तो भी आप लोग ही लगवा रहे हो। तो हम अब देखते हैं फीमेल कैटेगरी में। फीमेल कैटेगरी में हमने इसे राउंड अप देखिए 202 अंक किया था। अब 202 अंक के बाद में ये कितनी बढ़ेगी, मिनिमम 3 अंक यानी 205 अंक जानी चाहिए। वहीं अगर अपन देखें, अगर अधिकतम देखें तो पाँच दो सात, दो सौ सात अंक पर हो जाना चाहिए फीमेल कैंडिडेट्स का जनरल कैटेगरी में। ईडब्ल्यूएस में देखिए दोनों की सेम गई थी, जो अगर अपन कहें जनरल सीट और फीमेल सीट पर 190, तो यहां पर देखिए, यहां पर देखिए सिर्फ ईडब्ल्यूएस ही रहेगा। अब जनरल से यहां पर देखिए बहुत ज्यादा वेरिएशन है अंकों का, 17 अंक मायना रखता है। तो इसकी तो देखिए मुझे अभी भी उम्मीद बहुत ज्यादा हाई जाने की नहीं है, क्योंकि बहुत सारे, अ, जो जनरल कैटेगरी से निकलेंगे बाद में हर कैटेगरी में डिवाइड हो जाएंगे। और ईडब्ल्यूएस तो देखिए वही रेशियो रहेगा, ओबीसी से नीचे हो सकता है एमबीसी के आसपास, एमबीसी से भी नीचे चला जाए। तो फिर भी देखिए एक सौ तिरानवे अंक हम मान लेते हैं और उच्चतम पॉइंट हम यहाँ पे थोड़ा सा एक अंक बढ़ा के लेंगे, हम यहाँ पर देखिए 6 अंक का लेंगे, ठीक है, क्योंकि, अ, ये थोड़ी सी कैटेगरी अब नई बनी है और जनरल के भी बहुत सारे कैंडिडेट इस कैटेगरी में शामिल नहीं हैं, तो एक सौ तिरानवे अंक तो जा सकती है, लेकिन इसके बाद में एक सौ छियानवे तक देखिए एक सौ तिरानवे से एक सौ छियानवे की रेंज में आ, हो सकता है बानवे पॉइंट पाँच से एक सौ छियानवे की रेंज आप मान लें। यहाँ पर मैं ये कहूँगा एक सौ बानवे पॉइंट पाँच, ठीक है, ये ई डब्ल्यू एस में ही थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को ज़्यादा मिलेगा। फिर अपन बात करते हैं ओबीसी में। ओबीसी में देखिए हमने 201.5 मानी है, एक राउंड अप जब हमने इसे किया तो अब देखिए अगर हम तीन अंक बढ़ाते हैं यहाँ पर तो 204.5 से लेकर के, यानी 204.5, 204.5 से लेकर के 207.5 तक हो जाएगा। ये एक रेंज है आपकी ओबीसी जनरल सीट की। वहीं इसमें अगर एक सौ अट्ठानवे अंक है फीमेल कैटेगरी में तो एक सौ अट्ठानवे में 201 से लेकर के 203, ठीक है, इस तरीके से ये एक वे ये रहेगा। फिर हम बात करते हैं एमबीसी में। एमबीसी में देखिए एक सौ इक्यानवे अंक यहाँ पर है, तो यहाँ पर अपन तीन अंक ही बढ़ाएंगे क्योंकि ये इसमें ज़्यादा वेरिएशन रहेगा ईडब्ल्यूएस में। मेरे अकॉर्डिंग ईडब्ल्यूएस और एमबीसी में ईडब्ल्यूएस में ज़्यादा वेरिएशन रहेगा, एमबीसी की लगभग वही रहेगी। एक सौ इक्यानवे में अगर अपन देखें तो एक सौ चौरानवे से लेकर के एक सौ छियानवे अंक तक अपन कह सकते हैं इसकी कट ऑफ जाएगी। वहीं फिर फीमेल कैटेगरी में भी सेम रेशियो हम रख सकते हैं, एक सौ चौरासी से लेकर के अपन कह सकते हैं एक सौ छियासी अंक। फिर देखिए एससी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में देखिए एक सौ बयासी अंक जो है वो गई है। एक सौ बयासी के अगर अपन देखें तो वही रेशियो देखिए एससी में देखिए कैंडिडेट एकदम ही छंटते जाएंगे, क्योंकि अब जनरल सीट में तो कोई भी कैंडिडेट आ जाए उसका सिलेक्शन हो जाएगा, पर फिर भी अपनी कैटेगरी में फिर वो अपनी कैटेगरी के साथ ही कंपटीशन रहेगा। तो हम देख देखते हैं यहाँ पर देखिए एक सौ बयासी गई है और एक सौ पिचासी से लेकर के एक सौ सत्तासी अंक पर एससी कैटेगरी में जो बॉयज़ का सिलेक्शन हो जाएगा। फिर फीमेल की बात करें तो फीमेल्स में देखिए अपन बात करते हैं एक सौ पिचहत्तर, फीमेल्स की देखिए थोड़ी सी और डाउन जाने की पॉसिबिलिटीज है, तो एक सौ छिहत्तर मान लेते हैं अपन इसको। एक सौ छिहत्तर से एक सौ सतहत्तर अंक पर ये कट ऑफ रह जाएगी, एक सौ बहुत यहाँ पर रहेगा, चलो एक सौ अठहत्तर कर लेते हैं राउंड अप, ये एक फाइनल है एक सौ छिहत्तर से एक सौ अठहत्तर, ठीक है, ये एससी की फीमेल कैटेगरी। और वहीं अगर एसटी की बात करें तो हम कह सकते हैं एक सौ इकहत्तर, एक सौ चौहत्तर से लेकर के और एक सौ छिहत्तर अंक पर एक सौ छिहत्तर तो लास्ट पॉइंट है भैया, तो यहाँ पर 174 अंक तक इनका सिलेक्शन हो जाएगा। आप अपने मार्क्स कमेंट्स में लिख सकते हैं। मुझे लगेगा कि हाँ आ रहा है तो मैं लाइक करूँगा, और मुझे लगेगा ये मार्क्स की रेंज अब अलग है तो देखिए मैंने पहले भी आप लोगों के लेवल वन में भी यही किया है, तो आप लोग कह सकते हैं। एक बात का आप देखिए, आप भी थोड़ा सा ध्यान रखिए, थोड़ा सा कम्युनिटी गाइडलाइन का और दूसरे की फीलिंग का भी आप ध्यान रखिए। तूने ये क्या किया, तू कौन है, ऐसी अपशब्दों का, ऐसे रूड शब्दों का आप थोड़ा सा प्रयोग ना करें, क्योंकि चलो मेरे को तो क्या फर्क पड़ेगा, पर फिर भी मैं चाहूंगा कि मेरे प्लेटफॉर्म पर किसी और स्टूडेंट की भावनाओं को भी हर्ट न किया जाए। ठीक है, अब अपन देखते हैं कि जो अदर सब्जेक्ट है उस पर क्या इफेक्ट रहेगा। हम उसका भी एक एनालिसिस करने का प्रयास करते हैं कि आखिर उनमें कितने पद हैं। हिंदी की बात करेंगे, हम संस्कृत की बात करेंगे, हम सिंधी की बात करेंगे, साइंस मैथ की बात करेंगे, तो अपन देखते हैं उनमें पदों का विवरण किस प्रकार से है और इस SST की जो मेरिट है वो आखिर किस प्रकार से प्रभावित करती है। हालांकि मैं पहले ही कह चुका हूं, एक सब्जेक्ट की मेरिट दूसरे को कभी भी प्रभावित नहीं करेगी। फिर हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं कि देखिए किस प्रकार से सब्जेक्ट में पदों का डिवाइडेशन था। हम देखिए सिर्फ नॉन टीएसपी की ही यहाँ पर बात करेंगे। नॉन टीएसपी में देखिए अगर हम लेवल वन की बात करें तो सत्रह हजार पाँच सौ तिरसठ पद थे, जिसका एनालिसिस ऑलरेडी किया जा चुका है। और अपन देखते हैं अंग्रेजी। फिर अगर हम इंग्लिश की बात करें तो देखिए इंग्लिश के अंदर सामान्य शिक्षा के नॉन टीएसपी पदों की संख्या 6724 पद है। अगर हम SST से देखें तो ये बहुत ज़्यादा पद हैं, इसलिए यहाँ पर कंपटीशन भी अपेक्षाकृत कम रहेगा। और अगर कुल पद देखें तो आठ हज़ार सात सौ बयासी पद है। आठ हज़ार सात सौ बयासी में से नॉन टीएसपी के 6724 पदों पर ये कंपटीशन है। तो यहाँ पर देखिए रेशो सबसे कम है। तो अंग्रेजी के अंदर तो देखिए जब रिजल्ट आएगा तब अपन और यहाँ पर देखेंगे कि क्या final cut off जाएगी, लेकिन फिर भी SST से कोई कंपेयर नहीं है। तो अंग्रेजी में मैं क्या कह रहा हूँ कि किसी भी सब्जेक्ट में कोई कंपेयर नहीं है। फिर देखिए हिंदी, हिंदी में देखिए पेपर का लेवल जो अगर अपन देखें तो इजी था, और बहुत सारे जब मैंने बात की तो यही आया कि भाई देखिए हिंदी के अंदर जो है वो काफ़ी सारे क्वेश्चन डिलीट होंगे। लगभग 9 से 11 क्वेश्चन यहाँ पर हिंदी के पेपर में डिलीट होने की पॉसिबिलिटीज़ बन रही है। और हिंदी के अंदर अगर अपन पद देखें तो हिंदी में भी SST की तरह ही देखिए काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है, और क्योंकि हिंदी और सामान्यतः ज़्यादा सब्जेक्ट लिया जाता है। तो 2315 पद हैं, यानी कुल पदों की संख्या तो तीन हज़ार एक सौ छिहत्तर है, लेकिन जो सामान्य शिक्षा के पद हैं वो 2315 पद हैं। फिर अगर अपन देखें विज्ञान गणित, विज्ञान गणित में अगर कुल पदों की संख्या देखें तो सात हजार जो 435 पद हैं, इसी में से नॉन टीएसपी के सामान्य शिक्षा के पद 5678 हैं। अब देखिए अगर आप यहाँ पर देखोगे हिंदी, हिंदी से तो देखिए एकदम डबल पद हो गए, वहीं सामाजिक अध्ययन से देखें तो भी पद काफी ज्यादा, लगभग दुगुने के आसपास पद हो गए। तो यहां पर देखिए, अच्छा साइंस मैथ का पेपर का लेवल हाई था, बहुत ज्यादा टफ था, मैथ जो थी वो ज्यादा कैलकुलेटिव थी और मैथ के स्टूडेंट को भी जब पसीने आ रहे थे तो जो साइंस के स्टूडेंट थे उनको भी देखिए काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा और यहाँ पर थोड़ा नेगेटिव भी शायद ज़्यादा हो गए लोगों के। तो अब देखिए वो तो जब फाइनल आ जाएगी तो इसकी कट ऑफ थोड़ी डाउन जाने की संभावना है औरों के कंपेयर में। जैसे कि अगर हम अंग्रेजी, हिंदी, SST की बात करें, इनके कंपेयर में यहाँ पे कम जाएगी। हालांकि एक सब्जेक्ट या दूसरे से कोई कंपेयर नहीं होता, लेकिन फिर भी ये पेपर का लेवल काफ़ी जो हार्ड था। SST की हम ऑलरेडी अभी बात कर चुके हैं। अगर हम देखिए संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में आप देखोगे कुल पद थे 1808 और वहीं इसमें ग्यारह सौ सत्तानवे पद जो हैं वो नॉन टीएसपी के थे। तो देखिए संस्कृत भी देखिए एक लैंग्वेज है और संस्कृत में तो मेरिट, अ, काफ़ी, मैं, मेरा मानना है कि काफ़ी पढ़ाकू बच्चे हैं और रटाफिकेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है इसमें, तो इसमें भी देखिए मेरिट हाई जाने की पॉसिबिलिटीज़ है। उर्दू में देखिए जब मैंने बात की तो देखिए अगर अपन देखें अंग्रेजी के बाद सबसे ज़्यादा जो कम कंपटीशन है वो उर्दू में है। यहाँ पर 806 कुल पद हैं, उनमें से 711 जो पद हैं नॉन टीएसपी के हैं। कैंडिडेट भी देखिए हमारे आसपास भी कम ही देखने को मिलते हैं। अपेक्षा अगर, अगर संस्कृत के देखें, हिंदी के देखें, SST के देखें, साइंस के देखें, हर सब्जेक्ट के हमको मिल जाते हैं, लेकिन उर्दू के कुछ कम मिलते हैं। वहीं सिंधी और पंजाबी का तो देखिए एरिया सा फिक्स है, थोड़ा गंगानगर एरिया में ये थोड़ा सा ज़्यादा मिलेंगे, बाकी इक्के दुक्के इक्के दुक्के हर जगह मिलेंगे। सिंधी के तो पद भी देखिए कुल पद भी 9 हैं और नॉन टीएसपी में ही पद हैं इसके तो सिर्फ 9 पद। तो यहाँ पर कंपटीशन देखिए काफ़ी कम रहता है। वहीं पंजाबी की बात करें तो कुल पद दो सौ बहत्तर हैं और नॉन टीएसपी के अंदर ये दो सौ चौवालीस पद हैं। तो मैन देखिए ये जो सब्जेक्ट है उर्दू तक जो है आइडिया ज़्यादा सही जाएगा। बाकी देखिए सिंधी और पंजाबी का कुछ कह नहीं सकते। बाकी सिंधी में भी देखिए कई बार तो कैंडिडेट भी अवेलेबल नहीं हो पाते अगर मैं, अगर पंजाबी इनकी बात करें, ठीक है। तो देखिए ठीक है, अब जो भी अपन ने एक एनालिसिस किया है, उम्मीद करता हूँ आपको ये एनालिसिस भी पसंद आया होगा।
और आप चैनल पर देखिए, ज़रूर अपनी कनेक्टिविटी को बढ़ाइए और चैनल पर आपका जो मैं आपके लिए जो कंटेंट है वो निश्चित रूप से अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको देने का प्रयास करूंगा। मिलते हैं अपन इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।